हेलो गैस मैं हूं अरिफ और आप देखते हैं साइन्स टेकनोलोजी जिन्फो आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर किसी भी वेबसाइट में कनेक्शन टाइम और एरर आ जाए तो हमें उसे कैसे रिमॉफ करना चाहिए और बिसिकली अगर हम वर्टप्रेस पे विबसाइट को बना रहे हो या कोई भी विबसाइट अगर वर्टप्रेस पे बनी भी हो तो इस तरह के प्रब्लम्स को हम कैसे रिजॉल्ब करेंगे ठीक है तो हमें कुछ नहीं बिसिकली के हमें कुछ चीजों पे थोड़ा सा जन्गारी होनी चाहिए और स्चाइब आप लोगोंने सी पैनल का नाम सुना होगा अगर नहीं सुनना है तो कोई दिकत नहीं है मैं आपको बता जयता हूं C panel basically कहते है control panel को ठीक है basically क्या है कि यह मेरा life project है Obyon Infotect company है ठीक है और यहाँ पर हमें यह error आ रहा है connection timeout का यह connection timeout है अगर मैं इसको फिर से click कर रहा हूं तो यह ओपन नहीं हो रहा है कि यहां पर बोला है कि connection time won't ठीक है तो हम इसको resolve करेंगे हैं अबी दिखी गाइस यह है C panel और यहां पर हम कई सारी चीज़ों को manage करते हैं ठीक है हम क्या करते हैं जो एर रा रहा होता है connection time won't को हम जाते हैं multi-php-ini editor में उसके बात फिर हम टाइप सर्च करते हैं अपनी domain को तो यहां पर domain है हमारा home directory पर हम नहीं जाएंगो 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 ठीक है अब यह है memory limit memory limit हमारा काफी कम है memory limit को थोड़ सा extend कर देते हैं 1024 एम मिले लेते हैं ठीक है और हम क्या करते हैं आपर है maximum execution टाइम है इसको हम हचार कर जाते हैं और इसको save कर जाते हैं इसको save कर जाते हैं कर देखें अब यह बिल्कुल fine चल रहा है मतलब अगर आप कोई भी पेज पुलिए तो आपका यह पेज आप खुल जाएगा किसी प्रका कोई दिकत नहीं करेगा तो जब भी कुछ इस तरह का दिकत हो आप कुछ नहीं आप जाएंगे पीच पी आई नाई में और वहां पे आपको सिर्फ करना क्या है कि memory limit बढ़ा देनी है और maximum execution time यह maximum execution time और memory limit आपको बढ़ा देनी है ठीक है और ज्यादा साथ अगर हो जाए तो आप कर दें compression ठीक है फिर apply कर दें फिर आपको जो प्रॉब्लम है connection का connection timeout का वो नहीं आएगा अब आप यहां पे देखिए ठीक है गाइस तो जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकेंज को क्लिक कर ले थाकि मैं कुछ भी वीडियो बनाओं तो वो आपके पास पहले नोटिपिकिशन आ जाए और इसका फायदा जदे सादा फायदा उठाएं श фотографी पास पास ऐगिक है झाल को